बूर्णिंग ओलो फ्यों आज हमा रहा है रेशनल नंबर सेगंड पार्ट इसे हम फर्स्ट कर सुके हैं सेगंड पार्ट में आज हम जा रिखने हैं देखों फर्स्ट कर्शन में क्या बोल रहा है कि अग्या प्लस माइन वाइन आपको पहले बताया था कि जब उनक्रेशन सोल करते हैं तो अच्छी तर जान रखना है तो इसमें चाहें फाइफ वाइफ और प्लस अधिति लिए यह बेकर के बार प्लस है और अंदर माइनस है तो अपको प्लस माइनस क्या हो जाते हैं तो इसमें डेकर सोल करते हैं तो आपको एकर जीज़ यह ज्याद रखने हैं जब डिनोमिनेटर में दो टर्म हो टीन टर्म को डिनोमिनेटर अगर सेम होता है तो वह लिए जेमा जाता है एंग अजाएगा 5-11 11-5 प्लस है तो क्या हो जाएगा-6y 4 तो इसको तब कैंसल करेंगे कि इन अजाएगा 2-3y तो यह हमारा तो यह मारा first part बखार thing same वैसे ही यह first question हो गया इसपृस्बार करते है second part second part में है उसमें दें पार्ट में है तो हम जाकर मिक्स ख्रक्सिन को पहले fraction में लेकर आये तो कैसे लेकर आते हैं इसको जो डिनोमिनेटर में होता हुआ उसको इससे मुलिप्लाई करते हैं 2 3 6 एंड ये उपर वाला जा होता निमेरेटर वो प्लत होता है इतना होगा 6 वो बन 7 माइनस 7 वाइ 3 माइनस का साइन था तो यह लिए हमने यहाँ सेम वैसे इसका पर फाउस वाउस हा लेकर भी बताया था 3 और 5 तो इससे दिवाइड नहीं हो रहे तो इसमें क्या करें पहले 3 से और अगें 5 से तो दोन और इतंग क्या हो गई 1 गोड तो 3 5 दर 15 तो वह हमारा LCM आ गया 3 से जो First का Denominator है उसको इससे Divide करेंगे पहले और जो असर आएगा उसको उपर वाले से numerator से multiply करेंगे तो 3 से इस पर Divide करेंगे कितने पर 5 और 5 तो 7 से multiply करेंगे तो 5 तो 35 Plus से तो plus लगा दिया 5 को जब 15 से Divide करेंगे Yes Sorry 15 को 5 से divide करें कितना आएगा 3 को 23 को 20 से multiply करेंगे तो 23 का 60 तो 35 माइनस का है 60 plus का है तो कितना आएगा 25 plus का बड़ा था तो sign plus का ही रहे जारेगा divide 15 अब यह cut आहें दोनों 5 से तो इसको क्या कर दें 5 तो इसको क्या कर दें 5 याज 5 5 तो इसमें से कोई साइन चेंज नहीं होगा है मैंने बताते हैं वह साइन कन्वेंशन वाला सें साइन होते हैं तो प्लस हो जाता है इवाइड 7 वाइड 15 अब बसी 13 और 15 का जब लेंगे पिकना हो जाएगा और 15 को 6 से मल्किप्लाइ करेंगे तो 56 और 90 क्लस 15 से जब इसको दिवाइड करेंगे तो 13 आ जाएगा और 13 को इससे दिवाइड करेंगे तो 91 अब 91 क्लस का है और यह माइनस का है तो कितना हो जाएगा इससे पहले उने प्लस का क्या था है अब करते हैं जिसमें डिवाइड दे रखा हो या भी मल्किप्लाइड दे रखा हो तो एक क्यों सुन है 3 by 7 multiply minus 2 by 5 देख आपके बाद multiply नहीं है तो हम क्या करेंगे 3 by 7 multiply जो दे रखा था माइनस 2 by 5 तो एक चीज़ का ज्यान रखना जब multiply होता है बीच में और इसमें rational की form में number दे रखे होते हैं तो हम क्या करेंगे निम्रेटर की निम्रेटर के साथ multiply होती है डिनोमिनेटर की डिनोमिनेटर की बस यह याद रखना हो तो इसमें में क्या करेंगे 3 multiply 2 और एक माइनस का तो साहिन माइनस का जाए 3 2 6 and 7 multiply 5 कि यहां पर एक चीज़ करने है सेम बैसे question हो जाएगा तो इसके साथ में देखेंगे ना अब मान लोग को इसमें 3 by 13 divided minus 4 by 65 यहां पर एक चीज़ का जान पहना अगर मान लोग कट रहे हो यह पहले यह तो फिर लास्किन का ज़िए अगर पहले कट रहे हो नुम्रेटर से कोई भी डिनोमिनेटर वाला कट रहा है या फिर डिनोमिनेटर से कोई भी णिमरेटर वाला कट रहा हो तो अम काट सकते हैं और अगर आप यहां ने कातना तो फाइनल आंसर आने के बाल जाते हो तो देखो यहाँ पर 3 by 13 था, multiply दे रखा, उतर डारेक्ट निम्रेटर निम्रेटर की साथ multiply और डिनॉमिनेटर की दिनॉमिनेटर की साथ multiply लेकिन divide दे रखा तो हम पहले का दरेंगे, divide गो multiply बनाने के बाद, जिसो आगे वाली term दे रखे हो कि वो change हो जाता है, numerator डिनॉमिनेट ठीक है, अब आगे वैसे ही, जैसे equation सोल गया था, मैंने बोला का कि अगर यहाँ कट रहे हों, तो cut हो, देखो, इस दिनॉमिनेटर से यह वाला numerator कट रहा है, 13 था, 13 था, 5 था, इस से यह ने कट रहा है, तो हम अब क्या करेंगा, आप पहले multiply करते हो, आप पहले multiply करते हैं, पहले इनको डिवाइड कर दिया, उसके बाद multiply करेंगे, 53 से multiply करेंगे कितना होगा, 53 था, 15 और यह minus साथ में यह रहे हो, तो answer कितना आगा है हमारा, 15 डिवाइड 4, minus के साथ, ठीक है, यह हमारा, तो हमने प्लस वाला कर लिए, minus वाले कर लिए, multiply, divide, divide के चलो एक question और देख देते हैं, इसने देते हैं, minus 4, divide 5, और इसके साथ, divide में जा रखा है, minus 3, तो मैंने अभी क्या बताया था, पहले वाले कोई दीटीज रख लो, divide को अभी हमने multiply, यह जो 3 था, 3 को हम क्या ले सकते हैं, 1 by 3 और साथ में, minus रख लो, तो आगे सेम वोई, cut नहीं रा, कौन से numerator से कोई denominator वाला नहीं, cut रात हम क्या करेंगे, 4 की 1 से multiply करेंट क्या होगा, 4, 1,000, 4, और मने बताया था, minus, minus, same sign, जब multiply में हो तो क्या हो जाएंगे, plus, और 4, plus, और 5 तरी था, इसने यह हमारा, इसके बाद आपके mistake होने के chances, बिल्कुल ना के बराबर हो जाते हैं, ठीक है, तो यह था हमारा आज का practice work, rational work का हमारा second part कर लिया, हमने, first part फाले कर चुगी थे, तो अब जितरी ज्यादा हो सकते हैं, आप इसके question की practice कर गए, तो जब तक हमारी next video नहीं आती, इसके question की try करत ग्राइब कर दो सकते हैं, आपके भी नहीं हैं, तो यह हैं, आपके बाद जादिए्थल शादान के बादे हैं, तो यह तो जो झांटे हैं, आपके बिल्जाएएर, फ्यूद जो अब